हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में हम लोग सीख रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के बारे में। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंतर्गत आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे यहाँ पे रो की हाइट एंड कॉलम के विड्थ के बारे में। ओके, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का जो पेज होता है वो कॉलम से बना होता है। ये देख सकते हैं ये कॉलम है और किससे बना होता है, रो से बना होता है। ठीक है, जब कॉलम होता है और रो होता है तो रो, रो और कॉलम के मिलने से बनता है सेल आपका, यानी कि एक एक डब्बा। आपको बता देना चाहूँगा कि कॉलम जो होता है, ये देखिए एक खड़ी लाइन क्या होती है, कॉलम्स होती हैं, और जो पट लाइन होती है उसे क्या बोलते हैं, रो बोलते हैं। ठीक है, अभी अब यहाँ पे क्या है देखिए तो थोड़ा सा क्या लिखा गया है, रो की हाइट। तो इसमें अगर आपसे रो की हाइट पूछा जाए तो रो के पास क्या होती है, हाइट होती है। रो की जो विशेषता होती है वो क्या होती है, हाइट होती है। तो रो जो होता है ये पट लाइन है, आप देख सकते हो। अगर रो की मैं हाइट के बारे में आपसे पूछूं कि रो की हाइट कितनी होती है तो क्या बताओ कि आप यहाँ पे पंद्रह। ठीक है, ओके, तो आप देख सकते हो कि रो के पास क्या होती है, हाइट होती है, और रो की हाइट कितनी होती है, पंद्रह पॉइंट होती है। देख सकते हो मैंने यहाँ पे लिखा है पंद्रह पॉइंट। ओके, इसी तरीके से वो कॉलम का जो होता है वो चौड़ाई होता है। कॉलम के पास क्या होती है, चौड़ाई होती है, और चौड़ाई कितनी होती है, आठ दशमलव चार तीन। ठीक है, ये कैरेक्टर में होता है यहाँ पे, तो आप लिख सकते हो कि कैरेक्टर में होता है यहाँ पे। तो कॉलम की जो चौड़ाई होती है वो कैरेक्टर में होती है, और रो की जो हाइट होती है वो पंद्रह पॉइंट होती है। ठीक है, अब इधर साइड में मैंने लिखा है शॉर्टकट्स की। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने शॉर्टकट की लिखा है, तो ये शॉर्टकट की है किसका, रो की हाइट को इंक्रीज और क्या करने के लिए, डिक्रीज करने के लिए। क्या बटन दबाना है, अल्ट के साथ एच और इसके बाद ओ और फिर इसके बाद क्या, एच। तो अगर मैंने यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे अभी अगर मैं अल्ट के साथ यहाँ पे मैं एच को प्रेस करता हूँ और इसके बाद ओ को प्रेस करता हूँ यहाँ पे अभी, और देन एच को प्रेस कर दूंगा, तो आप देखोगे कि ये हाइट वाला ऑप्शन क्या हो चुका है आपका, यहाँ पे खुल गया है। और देखोगे तो इस रो की हाइट कितना बताया इसने, बीस बताया, क्योंकि मैंने रो की हाइट को इंक्रीज कर रखा है यहाँ पे अभी, नहीं तो इसकी बाय डिफ़ॉल्ट जो साइज होती है रो की हाइट की कितनी होती है, पंद्रह होती है। अगर सपोज दैट मैं इसकी साइज को चालीस कर देता हूँ तो आप देखोगे कि यहाँ पे ये ज़्यादा चौड़ाई इसकी बढ़ जाएगी। ये देखिए यहाँ पे हाइट इसकी इंक्रीज हो गई। अगर मुझे दोबारा से सही करना है तो अल्ट दबाऊंगा, फिर इसके बाद क्या दबाना है आपको, यहाँ पे एच दबाना है, फिर ओ और देन एच दबा देना है आपको यहाँ पे अभी। तो आपके पास देखोगे कि दोबारा से यह विंडो आ जाएगी और फिर आप यहाँ से जो था पहले से वो आप यहाँ पे हाइट पॉइंट में डाल दोगे। तो अब देखो उसकी साइज फिर से अपने जैसा यहाँ पे पहले थी उसी तरीके से आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो चुकी है। ओके, अगर कॉलम की चौड़ाई को बढ़ाना है आपको तो इसके लिए आपको प्रेस करना है alt O plus C plus W. तो अल्ट दबाऊंगा, ओ दबाया, सी को दबाऊंगा और फिर किसको प्रेस कर दिया, डब्लू को। तो अभी देखो ये कॉलम की चौड़ाई कितना बता रहा है यहाँ पे आपकी, कॉलम की विड्थ यहाँ बता रहा है twenty three point five seven, जबकि होता है एट पॉइंट फोर थ्री। तो अगर ये देखिए कौन सा कॉलम सेलेक्टेड है, यही वाला कॉलम सेलेक्ट है ना, तो चौड़ाई बड़ी है कि नहीं इन सभी कॉलमों से। तो अगर मैं इससे कम करना चाहता हूँ, सपोज दैट कि मैं इसे ट्वेंटी कर देता हूँ या फिफ्टीन कर देता हूँ, ये लीजिए मैं यहाँ पे फाइव यहाँ पे पुट किया और ओके वाली बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देखो छोटा हो गया कि नहीं हो गया अभी, ठीक है। तो यहाँ से आप साइज को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप साइज को कम ज़्यादा करना चाहते हो तो आप देखो टैब में जाओगे होम टैब पे, और होम टैब के भीतर यहाँ पे आपको सेल नाम का सेक्शन मिलेगा। इसमें फॉर्मेट वाले ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ से भी आप रो की हाइट पे क्लिक करोगे तो सेम प्रोसेस आपको यहाँ से मिल जाता है शॉर्टकट के अलावा। अगर शॉर्टकट नहीं यूज करना चाहते हो तो कॉलम का विड्थ अगर बदलना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, कॉलम का विड्थ आ जाएगा आपका यहाँ से। सो आई होप आप लोग को रो हाइट और कॉलम विड्थ के बारे में समझ में आ चुका होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video, see you in the next video.